नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक प्लीज़ अवश्य करिए। आज हम HHP Locomotive में Fuel Oil System की बात करेंगे। HHP Locomotive यानी हाई हार्स पावर वाले, इसमें लोको हमारे पास जो होते हैं वो W D G four, W D P four, W D G four D और W D P four D यानी डुअल कैब वाले। तो Fuel Oil System की ज़रूरत क्या है? तो Fuel Oil System की ज़रूरत ये है कि सिलेंडर में इंजेक्टर द्वारा सही समय पर और सही मात्रा में इंजन के डिमांड के अनुसार फ्यूल ऑयल को पहुंचाना। इसलिए Fuel Oil System है ताकि वहाँ पे फ्यूल ऑयल का जब दहन होगा तो हमको उससे पावर मिलेगी और उस पावर को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करके ट्रैक्शन मोटरों को देकर लोको को मूव कराते हैं। अब इस सिस्टम में कुछ चीज़ें लगी हुई हैं, पहले उनके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे सबसे नीचे आपको ये दिख रहा है फ्यूल ऑयल टैंक। ये फ्यूल ऑयल टैंक हमारा अंडर फ्रेम में दोनों ट्राली के बीच में होता है। गुड्स लोको में इसकी क्षमता 6000 लीटर और पैसेंजर डुअल कैब में इसकी क्षमता 5000 लीटर होती है। 1000 लीटर पे अंडर गेज होता है। फ्यूल को देखने के लिए दोनों तरफ गेज लगे होते हैं जिसमें मार्किंग बना होता है। इसमें टैंक के दोनों तरफ वेंट पाइप लगे होते हैं कि एक्सेस गैस जो है वो इससे निकल जाए और टैंक पे प्रेशर ना पड़े। टैंक में नीचे सफाई करने के लिए ड्रेन प्लग और मैन होल होते हैं। ये उसके आगे आपको स्ट्रेनर और Feul pump motor दिखाई पड़ेगा। ये जो स्ट्रेनर है ये Feul pump motor के पास में ही लगा रहता है। कुछ लोकों में Feul pump motor under frame में लगे हुए हैं जो कि लोको लेफ्ट साइड है, तो ये स्ट्रेनर भी वहीं पे लगा हुआ है। कुछ लोकों में Feul pump motor और स्ट्रेनर एसेसरी रूम में लगे हुए हैं। इस स्ट्रेनर का काम यह है कि फ्यूल ऑयल में जो मोटी गंदगी है उसको छान लेना, यानी कोर्स फिल्टरेशन करना। ये जो Feul pump motor होता है ये वर्टिकल टाइप का होता है। इसमें फ्यूल पंप और इन्वर्टर एक ही हाउसिंग पे होते हैं। ये Feul pump motor single phase AC motor होता है जो कि एक हार्स पावर का है और इसका आरपीएम 1200 होता है। शुरुआत में जब इसको सप्लाई दी जा रही होती है बैटरी से, उस समय इन्वर्टर इस डीसी को एसी में कन्वर्ट करके इसको देता है।
इन्वर्टर इसी के ऊपर बिल्ड रहता है। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्राइमरी फ़िल्टर लगा हुआ है। ये जो प्राइमरी फ़िल्टर है ये एसेसरीज रूम में होता है, लेटा हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। इसके ऊपर एक वेंट काक लगा होता है, यहाँ पे देखिए फिगर में दिख रहा है। और उसी के पास एक आपको प्राइमरी फ़िल्टर कंडीशन गेज दिखाई पड़ेगा, जिसकी तीन पोजीशन होती है, ग्रीन, येलो और रेड। जब निडल ग्रीन पे रहेगी इसका मतलब फ़िल्टर आपका अच्छा है, जब येलो पे रहेगा इसका मतलब फ़िल्टर अब आपका चोक होना शुरू हो गया है, और जब रेड पे रहेगा इसका मतलब फ़िल्टर अब चोक हो गया है, अब इसको सेट में बदलवाने की ज़रूरत है। और जब ये फ़िल्टर चोक हो जाता है तब तेल इस फ़िल्टर से ना होकर इस बाईपास वाल्व से होकर जाने लगता है। इस प्राइमरी फ़िल्टर के नीचे एक ड्रेन काक होता है। जब प्राइमरी फ़िल्टर हमको चेंज करना होता है तब इस ड्रेन काक का यूज़ होता है, तो जो इसमें फ्यूल ऑयल होता है वो संप में हमारे वापस चली जाती है। उसके बाद इसमें देखिए सेकेंडरी फ़िल्टर लगा हुआ है स्पिन टाइप। ये इंजन फ्री एंड पे लोको लेफ्ट साइड पे लगा होता है। ये स्पिन ऑन फिल्टर होते हैं और इस फिल्टर के ऊपर दो यहाँ पे साइड ग्लास बने होते हैं। जो इंजन ब्लॉक साइड होता है उसको fuel oil return sight glass कहते हैं, और जो इंजन ब्लॉक से दूर होता है उसको fuel oil bypass sight glass कहते हैं। जब ये सेकेंडरी फ़िल्टर चोक हो जाता है तो हमारा एचएसडी जो है वो रिलीफ वाल्व के थ्रू टैंक में चला जाता है ताकि Feul pump motor पर हमारे लोड ना पड़े। उसके बाद देखिए यहाँ फ्यूल हेडर दिए हुए हैं लेफ़्ट साइड और राइट साइड, तेल उसमें पहुँचता है और वहाँ पे unit injector दिया हुआ है। दोनों साइड आठ आठ unit injector होते हैं। ये जो unit injector होते हैं ये इंजेक्टर और एफआईपी दोनों को मिलाकर इंजेक्टर यूनिट बना हुआ है। जैसे एल्को लोको में एफआईपी अलग था, इंजेक्टर अलग था, लेकिन HHP में एफआईपी और इंजेक्टर की यूनिट को इंजेक्टर यूनिट बोलते हैं। और इस इंजेक्टर यूनिट को कैम शाफ्ट का जो सेंटर कैम होता है, यानी कैम शाफ्ट के सेंटर कैम लोब से जो बीच वाला कैम लोब होगा उससे इसको unit injector को चाल मिलती है। फिर लास्ट में हमारा एक रेगुलेटिंग वाल्व लगा है जो कि पूरे सिस्टम में 15 PSI fuel oil pressure maintain रखता है। अब देखते हैं कि ये Fuel Oil System work कैसे करता है। तो शुरुआत में जब loco pilot fuel prime oblique engine start switch ये एक स्विच होता है जो हमारे ईसीपी पैनल पे लगा होता है। इसमें लेफ़्ट साइड घुमाने पर फ्यूल प्राइम लिखा होता है और राइट साइड घुमाने पर इंजन स्टार्ट लिखा होता है। पुराने वाले जो मालगाड़ी के लोको थे उसमें ये स्विच कहाँ लगा रहता था? एसेसरी रूम में, जहाँ पर हमारा प्राइमरी फ़िल्टर का कंडीशन गेज लगा हुआ है। और अब बाकी सभी लोकों में अब ये ईसीपी पैनल पे लगा हुआ है। इसी को इंजन स्टार्ट स्विच भी बोलते हैं। तो जब लोको पायलट इस स्विच को लेफ़्ट साइड में घुमा के फ्यूल प्राइम पर रखते हैं तो बैटरी की सप्लाई Feul pump motor को मिलती है और Feul pump motor स्टार्ट हो जाता है। फ्यूल प्राइम पर 15 सेकंड रखा जाता है और उसके बाद सीधे इसको हम इंजन स्टार्ट पर ले जाते हैं और लगभग 20 सेकंड तक वहाँ पे रखते हैं। इंजन स्टार्ट पे ले जाने पे हमारे जो स्टार्टिंग मोटर लगे हुए हैं वो क्रैंक शाफ्ट को घुमाते हैं और चूँकि फ्यूल हमारा फ्यूल इंजेक्टर तक पहुँच चुका है और उधर क्रैंकिंग भी स्टार्ट हो गई है, यानी सिलेंडर में हमारा जो पिस्टन है वो बीडीसी टीडीसी चलने लगा है। फ्यूल सिलेंडर में इंजेक्ट होता है और हमारा इंजन स्टार्ट हो जाता है। तो जैसे हमारा Feul pump motor स्टार्ट हुआ, देखिए फ्यूल ऑयल आया, स्ट्रेनर में मोटी गंदगी छनी, फिर ये Feul pump motor प्रेशर के द्वारा इस फ्यूल प्राइमरी फ़िल्टर में भेज देता है। प्राइमरी फ़िल्टर में ये फ्यूल छनकर आगे सेकेंडरी फ़िल्टर की तरफ चला जाता है। ये जो प्राइमरी फ़िल्टर है ये हमारा फाइन फिल्टरेशन करता है, पेपर टाइप फ़िल्टर होता है। यहाँ पे महीन गंदगियाँ भी यहाँ छन जाती हैं और इस फ़िल्टर का कंडीशनल गेज लगा है इसके ऊपर, इसके बारे में अभी हमने बताया था। और अगर ये प्राइमरी फ़िल्टर चोक हो गया है, तेल यहाँ से नहीं पास हो रहा है, तो एक बाईपास वाल्व लगा हुआ है जो कि 30 PSI पर सेट है। इसका मतलब अगर ये प्राइमरी फ़िल्टर जाम है तो जो तेल इसके इनलेट पर पहुंचा है उसका प्रेशर अधिक रहेगा और आउटलेट पे प्रेशर कम रहेगा। तो जैसे ये प्रेशर डिफरेंस 30 PSI होगा, ये बाईपास वाल्व खुल जाएगा और बिना छना हुआ तेल हमारा सेकेंडरी फ़िल्टर की तरफ पहुंच जाएगा। क्वेश्चन में अक्सर पूछता है कि प्राइमरी फ़िल्टर का बाईपास वाल्व की सेटिंग कितनी है, तो ये 30 PSI है। उसके बाद देखिए तेल आया सेकेंडरी फ़िल्टर में, यहाँ से छन के ये लेफ़्ट साइड फ्यूल हेडर और राइट साइड फ्यूल हेडर में पहुँचा। ये unit injector जो कि कैम शाफ्ट के सेंटर कैम लोब से चलेगा, उसके द्वारा बहुत हाई प्रेशर में ये माइज करके सिलेंडर में फ्यूल को इंजेक्ट करता है। और इंजेक्ट किए जाने वाला जो फ्यूल ऑयल का मात्रा है वो इंजन गवर्नर द्वारा कंट्रोल होता है, जो कि नाच लोको पायलट ने जितना ले रखा है और लोड कितना है उसके अनुसार नियंत्रित करता रहता है। इंजेक्टर से बचा हुआ तेल इंजेक्टर के पुर्जों को लुब्रिकेशन करते हुए रिटर्न पाइप द्वारा सेकेंडरी फिल्टर के ऊपर लगे हुए रिटर्न साइड ग्लास के अंदर लगे वाल्व, ये जो 15 पीएसआई है, के वाल्व से होता हुआ फ्यूल टैंक में वापस आ जाता है। ये सिस्टम में में 15 पीएसआई प्रेशर मेंटेन रखता है। इंजन जब हमारा चल रहा होता है उस समय हमारा इंजन ब्लॉक साइड जो fuel oil return sight glass है उसमें तेल हमेशा भरा होना चाहिए और fuel oil bypass sight glass वाला खाली रहना चाहिए। साथ ही साथ fuel oil return sight glass में एयर के बुलबुले नहीं होने चाहिए। अगर एयर के बुलबुले उसमें हैं तो हम प्राइमरी फिल्टर के ऊपर लगे वेंट काक से उस एयर लॉक को निकाल देते हैं। और जब ये हमारा सेकेंडरी फिल्टर जाम हो जाता है तो एक नीचे देखिए रास्ता गया है रिलीफ वाल्व 60 पीएसआई, और ये रिलीफ वाल्व वही उसी में लगा है बाईपास साइड ग्लास जो ये राइट साइड वाला है, यानी इंजन ब्लॉक से दूर वाला। तो अगर इसमें तेल आ गया इसका मतलब आपका सेकेंडरी फिल्टर जाम हो गया है, तब आपको तुरंत सेट को इन्फॉर्म करना है। और जब ये जाम होगा तो चूंकि तेल आगे नहीं जाने देगा और Feul pump motor लगातार फ्यूल ऑयल का डिलीवरी करता रहेगा तो Feul pump motor पे लोड पड़ेगा, जिससे बचने के लिए ये रिलीफ वाल्व 60 पीएसआई पे लगाया गया है। यानी ये रिलीफ वाल्व जो कि प्राइमरी फिल्टर और सेकेंडरी फिल्टर के बीच में लगा है, ये किसको सुरक्षा प्रदान कर रहा है? Feul pump motor को ओवरलोड से बचाने के लिए। अगर ये fuel oil return sight glass खाली है, इसका मतलब है कि सक्शन लाइन आपका जाम है। अगर इसमें एयर के बुलबुले हैं इसका मतलब सक्शन लाइन में लीकेज है। और कभी-कभी इसमें ब्लैक तेल भी रहता है, इसका मतलब है कि इंजेक्टर की टिप खराब हो गई है, उस समय आपको सेट को इन्फॉर्म करना होगा। इस तरह ये HHP loco का फ्यूल ऑयल सिस्टम हुआ। इस एनिमेशन वीडियो से आप लोगों को काफ़ी नॉलेज मिला होगा। Thank you.